कहते हैं ना, अधिक सयानो जाए ठगानो, कुछ वैसा ही इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। पाकिस्तानी सेना के अंदर तोड़ फोड़ मची हुई है। जानेंगे वो भी तब जब पाकिस्तान में स्वतंत्रता दिवस पर पश्तूनों का गुस्सा दिखा है। उनके बीच में अपनी ही सेना पे टूट पड़े हैं जनरल मुनीर। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ पीएम मोदी ने अपनी स्पीच में बांग्लादेश के हिंदुओं को लेकर क्या कहा है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। ये मोदी की स्पीच बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान की स्थिति कैसी है इस वक्त मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान में बुधवार को स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा था। देश भर में आजादी के जश्न के बीच खैबर पख्तूनख्वा में कुछ इस तरीके की वीडियो निकलकर सामने आए जो पाक की सत्ता में बैठे लोगों को परेशान कर सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वजीरिस्तान में स्थानीय बच्चों ने पाक झंडा लिए लोगों पर हमला किया, झंडा फाड़ने की कोशिश की। यहाँ बच्चों ने पाक के राष्ट्रीय झंडे को लिए लोगों को काले झंडे भी दिखलाए। ये वीडियो एक्स पर शेयर किया गया है जिसमें दिख रहा है कि एक कार में कुछ लोग पाकिस्तान का झंडा लहराते हुए निकल रहे हैं। इस दौरान कुछ बच्चे उनको घेर लेते हैं और झंडा छीनने की कोशिश करते हैं। एक शख्स गाड़ी से उतरता है, उसके साथ धक्का मुक्की होती है, झंडे को छीन कर फाड़ने की कोशिश होती है। इस दौरान बच्चे इनको काले झंडे भी दिखाते हैं। इस वीडियो के वजीरिस्तान के होने का दावा किया जा रहा है। वीडियो शेयर करते हुए दावा किया गया कि पश्तून स्वतंत्रता दिवस पर पाकिस्तान के झंडे को फाड़ रहे हैं क्योंकि वे पाकिस्तान सेना की ओर से हो रहे अत्याचारों से तंग आ चुके हैं। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में केंद्र सरकार और सेना के लिए गुस्सा नया नहीं है। बीते कई दशकों से इन प्रांतों के लोगों को लगता है कि उनके संसाधनों को सरकार लूटकर पंजाब के विकास में लगाती है। खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के न सिर्फ लोग बल्कि मुख्यमंत्री भी कई बार आक्रामक रुख दिखा चुके हैं। पाक सेना के प्रस्तावित एंटी टेरर ऑपरेशन ने भी क्षेत्र में गुस्से को बढ़ा दिया था। पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में हालिया समय में बड़े विरोध प्रदर्शन हुए हैं। ग्वादर में हजारों की तादाद में बलूच समुदाय बीते कुछ समय से लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। बलूचों का कहना है कि पाकिस्तान में बलूचों की जनसंख्या करीब 1.5 करोड़ है, लेकिन उनको मुख्य धारा से दूर रखा जा रहा है। बलूचिस्तान के तेल, कोयला, सोना, तांबा, गैस जैसे प्राकृतिक संसाधनों को लूटा जा रहा है और इससे स्थानीय लोगों को कोई लाभ नहीं मिल पा रहा है। अब जहां पाकिस्तान के अंदर ऐसी स्थिति है, उस स्थिति के बीच में भी जनरल मुनीर अपनी ही सेना के ऊपर ताबड़तोड़ लगे हुए हैं। पाकिस्तान में सेना की खुफिया एजेंसी ISI के पूर्व चीफ फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद अब 3 और रिटायर्ड सैन्य अफसरों को हिरासत में ले लिया गया है। पाकिस्तानी सेना की मीडिया शाखा ISPR ने जानकारी देते हुए कहा है कि तीनों का कनेक्शन था फैज हामिद से, इसी वजह से इसे गिरफ्तार किया गया है। इन्होंने कहा कि सेवानिवृत्त अधिकारियों ने सैन्य अनुशासन के खिलाफ काम किया है, जिसकी वजह से इनको पकड़ा गया है। हालांकि हो सकता है कि और भी ज्यादा नंबर्स निकल कर आए सामने, जिसके बाद यहाँ कार्रवाई और भी बढ़े। फैज हामिद के खिलाफ कोर्ट मार्शल की तैयारी की जा रही है। इन पर कई तरह के आरोप लगे हैं। हालांकि हमने आपको पहले भी बताया था कि पाकिस्तान में ये कोई बड़ी बात नहीं है। सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, दुनिया का कोई भी देश जब इस चक्र में पड़ जाता है ना, तो फिर वो देश आगे तबाह होने के अलावे कोई कुछ भी नहीं बचता है। ये हमने परवेज मुशर्रफ से लेकर जियाउल हक से लेकर हर एक का हाल देख लिया है। तो पाकिस्तानी सेना में इस वक्त उथल पुथल मची है, दो फाड़ मचा हुआ है और यहाँ जनरल मुनीर अपने हाथ में पूरी तरीके से ताकत रखना चाहते हैं। जहाँ एक तरफ ये सारा सीन हो रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ बात करें भारत के बगल में बांग्लादेश। बांग्लादेश में हिंदुओं को लेकर दुनिया भर में सवाल होने लगे। ये पहली बार था जब बांग्लादेश के इस कांड को लेकर दुनिया के कई देशों में भी सवाल उठे। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। ऑस्ट्रेलिया की संसद में भी सवाल उठे, वहीं अमेरिका के कई सांसदों ने भी हिंदुओं को लेकर आवाज उठाना शुरू कर दिया। और उसके बाद अब जाकर पीएम मोदी ने भी भारत के स्वतंत्रता दिवस पर जब ये स्पीच दे रहे थे तो इन्होंने इस बात का उल्लेख किया। स्क्रीन पर आप इस वीडियो को सुन सकते हैं।
मेरे प्यारे देशवासियों, बांग्लादेश में जो कुछ भी हुआ है उसको लेकर पड़ोसी देश के नाते चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूं। मैं आशा करता हूं कि वहां पर हालात जल्द ही सामान्य होंगे। खास करके 140 करोड़ देशवासियों की चिंता कि वहां हिंदू, वहां के अल्पसंख्यक, उस समुदाय की सुरक्षा सुनिश्चित हो। भारत हमेशा चाहता है कि हमारे पड़ोसी देश सुख और शांति के मार्ग पर चले। शांति के प्रति हमारा कमिटमेंट है, हमारे संस्कार है। हम आने वाले दिनों में बांग्लादेश की विकास यात्रा में हमेशा हमारा शुभचिंतन ही रहेगा, क्योंकि हम मानव जात की भलाई सोचने वाले लोग हैं।
यहाँ पर पीएम मोदी ने आखिरकार इस चीज को समझा दिया कि हम इस बात पर नजर बनाए हुए हैं कि बांग्लादेश के अंदर क्या हो रहा है और बांग्लादेश के अंदर कितना जल्दी सुधार आता है। हालांकि आपको बता दूं, अभी के लिए बांग्लादेश में कहा जा रहा है कि यूनुस की सरकार कोशिश कर रही है चीजों को रोकने के लिए, लेकिन किस हद तक रोक पाई है ये देखने वाली बात होगी और ये जब तक जांच से निकल कर नहीं आएगा तब तक कहना मुश्किल है। पर कुछ चीजें होती हैं जो एक साथ होती हैं तो बड़ी होती हैं, नजर आती हैं। जैसे कि इस बार हुआ, बांग्लादेश के हिंदुओं के ऊपर बड़ी संख्या में अत्याचार होने लगा तो दुनिया में चीखें मच गई। लेकिन कुछ चीजें होती हैं जो धीरे धीरे होती हैं और ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कि एक बड़ी आबादी कुछ दशकों में नगण्य हो जाती है परसेंटेज के हिसाब से। तो बहुत सारी चीजें हैं जो हिंदुओं की सुरक्षा के लिए देखने वाली बात होंगी, जो होना चाहिए। बांग्लादेश में जब तक स्थिरता नहीं आती है तब तक कहना मुश्किल होगा, क्योंकि बांग्लादेश में ये देखा गया है कि अल्पसंख्यक आसानी से निशाना बन जाते हैं। खैर, भारत के हाथों में जहां तक बात करें, बांग्लादेश की बहुत सारी कमान है, बहुत सारी चीजें हैं और आने वाले समय में तरीके से बांग्लादेश की इकोनॉमी है, इन्हें हर हाल में भारत की जरूरत पड़ेगी ही। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।